हालेलुया। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज के सुंदर समय के लिए जो प्रभु ने हमें दिया है। धन्यवाद देता हूँ कि एक बार फिर से परमेश्वर ने मौका दिया कि आपके साथ रूबरू हूँ। और आज दो नवंबर है, एक स्पेशल दिन है लोगों के लिए, खासतौर से ईसाइयों के लिए। और बहुत से लोग अभी मुझे सुन भी रहे नहीं रहे होंगे, अभी वो कब्रिस्तान में ही होंगे, क्योंकि आज का जो दिन है दो नवंबर, वो मुर्दों की ईद के रूप में मनाया जाता है ईसाइयों में, सिर्फ ईसाइयों में। ईसाई लोग इसको मुर्दों की ईद के रूप में मनाते हैं और कब्रिस्तान बहुत अच्छी तरह से सजाए जाते हैं। वहां पर लोग मुर्दों के लिए खाना लेकर जाते हैं, मिठाइयां लेकर जाते हैं, शराबें लेकर जाते हैं और एक ऐसा माहौल हो जाता है जैसे मेला लगा हो या खुशियां होती हैं कि और वहां पर प्रार्थना करते हैं परमेश्वर से मरे हुए लोगों के लिए कि प्रभु हमारे जो अजीज हैं, जो हमारे रिश्तेदार हैं, जो मर गए हैं, उनको स्वर्ग में जगह मिले। हालेलुया। तो ये बात कुछ हजम नहीं होती है। अगर जो लोग बाइबल पढ़ते हैं वो इन बातों से दूर रहते हैं। बाइबल में लिखा है सभोपदेशक बारह अध्याय और इसकी सात आयत में अगर हम पढ़ें, वहां लिखा है कि मिट्टी ज्यों को त्यों मिट्टी में मिल जाएगी और आत्मा जिसे परमेश्वर ने दिया है वो परमेश्वर के पास लौट जाएगी। तो मिट्टी तो मिट्टी में मिल जाएगी और आत्मा जो है वो परमेश्वर के पास लौट जाएगी, तो बचेगा क्या? कुछ भी नहीं, शून्य, खाली जगह। तो फिर क्या करने जाते हैं हम कब्रिस्तान में? अगर हम बाइबल को पढ़ें, पहला थिस्सलुनीकियों चार अध्याय उसकी तेरह आयत से अगर हम पढ़ें तो वहां पर लिखा है कि हमें शोक करने की जरूरत नहीं। बहुत से लोग शोक करते हैं कि हमारे अजीज मर गए। अगर हमारा विश्वास है प्रभु यीशु मसीह के ऊपर, तो वहां पर लिखा है, मैं आपको पढ़ के सुना दूंगा, उसके बाद आज के वचन में चलेंगे हम। पहला थिस्सलुनीकियों और उसका चार अध्याय देखें वहां पर क्या लिखा है। हे भाइयों, हम नहीं चाहते कि तुम उनके विषय में जो सोते हैं, यानी कि जो मर गए हैं, अज्ञान रहो। ऐसा ना हो कि तुम औरों की नाई शोक करो जिन्हें आशा नहीं। हमें आशा है कि हम अपने अजीजों से दोबारा मिलेंगे जब प्रभु यीशु मसीह आएगा, तो हम तो शोक करते नहीं। हालेलुया। शोक वो करते जिन्हें आशा नहीं है, जो मर गए तो वो मर गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब यीशु मसीह आएंगे तो हम अपने अजीजों से मिलेंगे। और आगे लिखा है, क्योंकि यदि हम प्रतीति करते हैं, हम विश्वास करते हैं कि यीशु मरा और जी भी उठा, तो वैसे ही परमेश्वर उन्हें भी जो यीशु में सो गए हैं उसी के साथ लेकर आएगा। तो कहां पर है वो?
पैराडाइज में, वहाँ पर जाकर इकट्ठा हो रहे हैं। जो मर गए, जो आत्माएँ जो मर गई हैं वो जमीन पर नहीं है। हम उनके लिए रोए नहीं, हम उनके आगे फूल माला या अगरबत्तियाँ या मोमबत्तियाँ ना जलाएँ, वो तो मिट्टी है। हम कहाँ जाते हैं? एक शून्य में चले जाते हैं, कुछ भी नहीं है वहाँ पर। और वहाँ पर जाकर हम शोक करते हैं, रोते हैं, हैं और प्रार्थना करते हैं, प्रभु हमारे अजीज को तू स्वर्ग में जगह दे। जबकि हमें तो अपनी भी तैयारी करनी चाहिए। और आगे लिखा है, क्योंकि हम प्रभु के वचन के अनुसार तुमसे ये कहते हैं कि हम जो जीवित हैं और प्रभु के आने तक बचे रहेंगे तो सोए हुओं से कभी आगे ना बढ़ेंगे, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा। उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी, और जो मसीह में मरे हैं वो पहले जी उठेंगे। तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएँगे। किनके साथ? जो मसीह में मरे हैं उनके साथ हम बादलों पर उठा लिए जाएँगे। तो फिर आज कब्रिस्तान में हम लोग क्या कर रहे हैं? वहाँ तो कुछ भी नहीं है, वहाँ तो मिट्टी है, कीड़ा खा जाता है सारे बदन को, वो मिट्टी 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 ज्यों की तो मिट्टी में मिल जाएगी। सभोपदेशक का लिखने वाला कह चुका है पहले हमको, सभोपदेशक बारह के सात आयत अगर हम पढ़े, वहाँ पर लिखा है कि मिट्टी ज्यों की त्यों मिट्टी में मिल जाएगी और आत्मा जिसे परमेश्वर नहीं दिया वो परमेश्वर के बाद लौट जाएगी। फिर बचेगा क्या? कुछ भी नहीं। हम ये आडंबर, ये दिखावा, ये परंपराएँ निभाते निभाते हम अपने आप को परमेश्वर के आगमन के लिए तैयार नहीं कर पाते, हम पीछे रह जाते हैं। हालेलुया। हमें प्रभु के आगमन के लिए अपने आप को तैयार करना है। दाऊद कहता है कि जब मैं कब्र में चला जाऊँगा तब तेरे लहू से क्या लाभ, तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा? क्या मिट्टी तेरा धन्यवाद कर सकती है? क्या वो तेरी सच्चाई के प्रचार कर सकती है? नहीं कर सकती, नहीं कर सकते। हम किस, किस आडंबर को मानने के लिए जा रहे हैं? हम क्या कर रहे हैं? कब्रिस्तान में जा जाकर हम क्या दिखाना चाहते हैं लोगों को कि हम उनके साथ बहुत अच्छा काम करते हैं, हम उनके साथ बहुत प्रेम करते हैं, हम उनके बिना रह नहीं सकते। तो ऐसा करना चाहिए कि हमें तो कब्रिस्तान में अपना घर बना लेना चाहिए ताकि अपने अजीजों से रोज बात, रोज बात करें। ऐसा नहीं है अजीजों, हमें परमेश्वर के वचन के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करना है। परमेश्वर का वचन कहता है कि मिट्टी जियो की तो मिट्टी में मिल जाएगी और आत्मा जिसे परमेश्वर ने दिया है वो परमेश्वर के पास लौट जाएगी। कुछ नहीं बचेगा, सब कुछ शून्य है। ये मुर्दों की ईद मनाना व्यर्थ है, ये आडंबर है, ये मनुष्यों के बनाए हुए रीति रिवाज हैं। मरकुस सात अध्याय में यीशु मसीह ने कहा कि जो क्यों मुझे है, जो मुझे हे प्रभु हे प्रभु कहते हैं कि होठों से तो मेरा आदर करते हैं लेकिन इनके मन मुझसे दूर हैं, क्योंकि ये मनुष्यों की आज्ञाओं को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं और परमेश्वर की आज्ञा को कैसे अच्छी रीति से टाल देते हैं। हालेलुया। हम मनुष्यों की आज्ञाओं को मान रहे हैं, परमेश्वर की आज्ञाओं को हमने दरकिनार कर दिया है। होना क्या चाहिए? हमें परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना चाहिए और मनुष्यों के इन आडंबरों को, इन परंपराओं को, इन विरासतों को, इन व्यर्थ की बातों को दूर करके हटा देना चाहिए और कह देना चाहिए कि हमें इनकी जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि हम यीशु मसीह के अनुयायी हैं, हम यीशु मसीह के पीछे चलने वाले लोग हैं। जब यीशु मसीह अपने चेलों को का चुनाव कर रहे थे, तब एक चेला कहने लगा कि प्रभु मुझे आज्ञा दे कि मैं अपने पिता को गाड़ाऊं, तब मैं तेरे पीछे चलूँगा। प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि मुर्दों को अपने मुर्दे गाड़ने दे, तू मेरे पीछे हो ले। हालेलुया। तो हमें प्रभु यीशु मसीह के पीछे हो लेने का समय है हमारे पास। ये समय बहुत कीमती है। वचन में लिखा है कि अवसर को बहुमूल्य समझो क्योंकि दिन बुरे हैं। हालेलुया। तो वचन के अनुसार जब अगर हम अपने जीवन को व्यतीत करेंगे तो हम परमेश्वर के आगमन के लिए अपने आप को तैयार करेंगे। हालेलुया। क्योंकि बहुत सारा समय बीतता चला जा रहा है, एक हम एक न्याय सिंहासन की ओर बढ़ते चले जा रहे हैं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह का शुभ आगमन बहुत निकट है। हालेलुया। तो ये छोटी सी बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। आगे आपकी मर्जी है जो आप करेंगे। परमेश्वर आपको बहुत सारी आशीषें दे, समझ बुद्धि ज्ञान दे <clears throat> और अपने में बढ़ने की सामर्थ्य। हालेलुया। मैं इस बात के लिए मैं सोच रहा था कि आज मैं मैसेज नहीं करूँगा क्योंकि आज तो बहुत से लोग कब्रिस्तान गए हुए होंगे, लेकिन मैसेज, आज का मैसेज उन लोगों के लिए नहीं है। आज का मैसेज है विश्वासियों के लिए। हालेलुया। विश्वासियों के लिए है जो प्रभु के आगमन के लिए तैयारी कर रहे हैं, जो प्रभु के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं, जो दिन रात उसकी सेवा में लगे रहते हैं, जो इन परंपराओं को, इन आडंबरों को नहीं मानते, जो मनुष्य की बनाई हुई रीतियों पर नहीं चलते, वो लोग आज इस वचन को सुने। मैं भी आपके साथ इस वचन को सुनूँगा और अपने जीवन को वैसे ही बनाने का प्रयास करूँगा और प्रार्थना करूँगा कि आप भी मेरे साथ इस वचन में बने रहें। हालेलुया। तो आइए देखते हैं आज का जो वचन है वो है क्या, हमारा बैंक बैलेंस कितना है। हालेलुया। हमारा बैंक बैलेंस कितना है, कितना पैसा है हमारे खाते में। ठीक है, तो बैंक खुले में, जगह जगह बैंक खुले में और हर जगह दो, बहुत से लोगों के दो दो तीन तीन अकाउंट होते हैं। मैं जब मैं जाता हूँ बैंक तो देखता हूँ कि दो दो तीन तीन कॉपी लेके खड़े हैं लोग और पैसा निकाल रहा है कोई, पैसा जमा करवा रहा है कोई, कुछ कोई कुछ, इस तरह से वहाँ पर बहुत सारी भीड़ बैंकों में होती है। और बैंक में जो जो पैसा जो होता है हमारा, क्यों जमा करते हैं हम? मैंने बहुत से लोगों के मुँह से सुना है, मैंने अपने परिवार के लोगों के मुँह से भी सुना है कई बार जब मैं, हम छोटे छोटे होते थे कि बुरे वक्त के लिए पैसा जमा करना बहुत जरूरी है।
ये अब मैं ये समझ में नहीं पाया मैं अभी तक कि ये बुरा वक्त है क्या, बुरा वक्त कब आता है, बुरा वक्त कैसे आता है, क्यों आता है। ये बहुत बड़ा सवाल है हमारे लिए कि हम इस बात को जानें कि बुरा वक्त है क्या, और क्या पैसा उस बड़े बुरे वक्त से हमको बचा लेगा? क्या पैसा हमें मृत्यु से बचा लेगा? लाखों करोड़ों अरबों रुपया होता है लोगों के पास, फिर भी वो मर जाते हैं। क्यों नहीं बचा लेते अपने आप को? क्यों नहीं अपनी उम्र को दुगनी कर लेते? आपको याद होगा बाइबल में एक हिजकिय्याह नाम का व्यक्ति है जिसको परमेश्वर ने कह दिया कि अब तू मर जाएगा, बचेगा नहीं। यशायाह अड़तीस में लिखा है, आप पढ़ लीजिएगा। और वो उसने कुछ नहीं कहा और दीवार की तरफ मुँह करके और वो बिलख बिलख कर रोने लगा और उसने परमेश्वर को कुछ बातें याद दिलाई कि प्रभु देख, मैं तो बहुत ही निष्कपट होकर तेरे साथ चलता रहा, जो तू कहता था मैं वही करता रहा। तीन चार बातें उसने परमेश्वर को बताई। फिर परमेश्वर ने कहा हाँ यार, ये तो बहुत अच्छी बात बता रहा है, इसने तो ऐसे ही किया है। तब परमेश्वर ने अपने विचारों को बदल दिया, परमेश्वर ने अपनी इच्छा को बदल दिया और उससे कहा कि जा, मैं तेरी उम्र पंद्रह साल और बढ़ा। कितना पैसा लगा उसका। हालेलुया। एक बहुत अच्छा गाना है जो लोग गाते हैं, हालेलुया जपते रहिए साडे लगदे नहीं रुपये, हालेलुया जपते रहिए साडे लगदे नहीं रुपये। हालेलुया जपने में कोई पैसा नहीं लगता, चर्च जाने में कोई पैसा नहीं लगता, बाइबल पढ़ने में कोई पैसा नहीं लगता, और हम बैंक बैलेंस की बात करते हैं। हालेलुया। बैंक बैलेंस हमारा होना चाहिए, प्रॉब्लम आ जाएगी तो कैसे करेंगे, ये चिंताएँ हमको घेर रखती हैं। लेकिन जब हम परमेश्वर के ऊपर भरोसा करते हैं, जब हम देखते हैं कि परमेश्वर किस रीति से मूसा के साथ 25 लाख लोगों को निकाल कर लेकर आया, और जब लाल समुंदर आ गया, वहाँ पर बड़ी प्रॉब्लम आ गई। अब कितना पैसा था मूसा के पास कि वो जल्दी से पुल बनवा लेता और जल्दी से वो लोग पार हो जाते। मैं समझता हूँ पैसा सोना चांदी तो था, लेकिन वो किस काम आया? वो मूर्ति बनाने के काम आया। लेकिन वो लाल समुंदर पार, एक संकट की घड़ी, एक संकट की घड़ी जब आई उनके सामने, तो वो कौन सा पैसा उनके काम आया? सिर्फ परमेश्वर काम आया उस टाइम। परमेश्वर ने मूसा से कहा कि इस लाठी को समुद्र पर मार, और समुद्र पर जब उसने मारी तो वो दो भाग हो गया और वो लोग पार हो गए। मैं पैसे की अहमियत से इनकार नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि पैसा नहीं होना चाहिए, पैसा होना चाहिए, पैसा हमारी जरूरत है, लेकिन पैसा हमारी कमजोरी नहीं बन जाए। पैसा जरूरत बने लेकिन पैसा हमारी कमजोरी ना बन जाए। हम देखते हैं कि पैसा जो है वो हमें परमेश्वर से अलग कर देता है। हम देखते हैं, अ, पहला तीमुथियुस छह अध्याय नौ दस आयत में लिखा है कि रुपए का लोभ सब प्रकार की बुराइयों की जड़ है। रुपए का लोभ सब प्रकार की बुराइयों की जड़ है, जिसे प्राप्त करने के लिए बहुत से लोगों ने अपने आप को नाना प्रकार के दुखों से छलनी कर दिया। मैंने देखा बहुत से लोग कर्जदार हो जाते हैं, लाखों रुपए कर्ज हो जाते हैं और फिर एक दिन क्या होता है, वो आत्महत्या कर लेते हैं। ये रुपए की होड़ हमें गरक की ओर लेकर जाती है। थोड़ा है, वचन में लिखा है, यीशु मसीह ने कहा कि पहले इसके धर्म और राज्य की खोज करो तो ये सब चीजें तुम्हें मिल जाएँगी। क्यों उन चीजों के पीछे भागते हो जो तुम्हें चाहिए? मैं तो, मैं तो तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता हूँ कि तुम्हें ये चीजें चाहिए, और प्रभु हमें देता भी है, हमें देता है प्रभु। हम देखते हैं पक्षी लोग, पक्षी जब होते हैं रात को जब अपने घोंसलों में जाते हैं तो उनकी चोंच खाली होती है, वो रात के लिए या कल के लिए कुछ नहीं बटोरते, क्योंकि उन्हें पता है कि कल का दिन परमेश्वर का दिन है, परमेश्वर हमें अपने आप कुछ खाने को देगा। हालेलुया। हमारा विश्वास उनसे ज्यादा, हमारा, हमारा मूल्य उन गौरैयों से बढ़कर है, उन गौरैयों से बढ़कर है। तो हम देखते हैं कि हम बैंक बैलेंस बढ़ाने में लगे हैं, पैसा हो हमारे पास, बहुत सारा पैसा हो, मुसीबत में काम आएगा। ये मुसीबत आए ही क्यों जब हम प्रभु के साथ रहें। तो आइए देखिए एक वचन देखते हैं, उसके बाद मैं आगे चलूँगा। बहुत अच्छा वचन आज मेरे पास है, मेरे साथ बने रहिएगा। भजन संहिता निकाल लीजिए, सोलह अध्याय, भजन संहिता सोलह अध्याय, बाइबल ले लीजिए अगर आपके पास बाइबल है, अगर नहीं है तो सिर्फ सुनिए आप। और भजन संहिता सोलह अध्याय और उसकी आखिरी आयत मैं पढ़ूँगा, ध्यान से सुनिए। यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ लिखा है कि तू मुझे जीवन का रास्ता दिखाएगा, तेरे निकट आनंद की भरपूरी है, तेरे दाहिने हाथ में सुख सर्वदा बना रहता है। सुख सर्वदा। तो कहाँ गए, कहाँ गए वो मुसीबत के दिन, कहाँ गए वो प्रॉब्लम वाले दिन कि जिसके लिए हम पैसा इकट्ठा करें। लिखा तेरे दाहिने हाथ में, लिखा है कि तेरे निकट आनंद की भरपूरी है और तेरे दाहिने हाथ में सुख सर्वदा बना, सर्वदा मतलब हमेशा। कब होता है ये? आइए अब इसको देखते हैं। अब हम आत्मिक रूप से चलते हैं। अब हम देखेंगे आत्मिक रीति से कि ये बैंक बैलेंस आत्मिक रीति से हमारे जीवन में कैसे काम कर सकता है। हमारे पास एक आत्मिक बैंक होना चाहिए जिसमें हम आत्मिक चीजों को इकट्ठा करें। हालेलुया। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं एक विधवा के विषय में जानेंगे जो एक न्यायी के पास जाती है, है ना। आइए देखेंगे, निकालेंगे लूका अठारह अध्याय और पहली आयत से मैं पढ़ूँगा, ध्यान से सुनिएगा कि क्या लिखा है वहाँ पर। <clears throat> लूका अठारह अध्याय पहली आयत से मैं पढ़ रहा हूं, ध्यान से सुनिए क्या लिखा है। फिर उसने इसके विषय में कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना चाहिए, उनसे यह दृष्टांत का नित्य मतलब बराबर, रेगुलर, निरंतर प्रार्थना करते रहना चाहिए हमको रोज। यानी कि एक दिन कर ली, एक दिन छोड़ दिया, तीन चार दिन छोड़ दिया, हफ्ता छोड़ दिया, फिर प्रार्थना कर रहे हैं, ऐसे नहीं। ऐसे हमारे बैंक बैलेंस, हमारे बैंक में प्रार्थनाएं जमा नहीं होंगी, वो खाली पड़ा रहेगा। हमारे आत्मिक बैंक में हमारी प्रार्थनाएं जमा होती रहनी चाहिए। हमारा जो आत्मिक बैंक है उसके अंदर हमारी प्रार्थनाएं जमा होती रहनी चाहिए, ताकि बाय the way हम चूक जाए किसी दिन प्रार्थना करने से तो वो बैंक में जो प्रार्थना है वो काम करे और लोगों के जीवन में काम हो जाए। बहुत सी बार क्या होता है कि लोग, मैं रास्ते में होता हूँ, मैं कहीं, कहीं जा रहा होता हूँ, तो वहां पर मेरे पास फोन आता है कि ब्रदर मेरे लिए प्रार्थना कीजिए, और क्या होता है कि कुछ ऐसी परिस्थिति बन जाती है कि मैं भूल जाता हूँ उस टाइम, और थोड़े दिन बाद, एक दिन, दो दिन, तीन दिन बाद, हफ्ते बाद, कई बार तीन साल बाद मेरे पास कॉल आती है कि ब्रदर आपने जो प्रार्थना की थी परमेश्वर ने उसी दिन सुन ली और हमारा काम हो गया। मैं बड़ा ताज्जुब करता हूँ कि मैंने तो प्रार्थना की भी नहीं थी, लेकिन होता क्या है कि वो बैंक में जो हमारी प्रार्थनाएं होती है ना, वो काम कर जाती हैं। इसलिए लिखा कि निरंतर प्रार्थना करते रहना चाहिए, करते रहना चाहिए। मन में है, जहां भी मौका मिले हम प्रार्थना में लगे रहें। यहाँ पर देखते हैं लिखा है कि फिर यीशु मसीह ने उनसे कहा, इस समय के नित्य प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना चाहिए। उसके विषय में एक दृष्टांत का सुनिए, क्या दृष्टांत है कि किसी नगर में एक न्यायी रहता था जो ना परमेश्वर से डरता था और ना किसी मनुष्य की परवाह करता था। एक जज है जो न्याय करता है सबका, और वो क्या करता है कि किसी से नहीं डरता, वो बिंदास व्यक्ति है, किसी से नहीं डरता, वो परमेश्वर तक से नहीं डरता, बुरे काम भी करता होगा, इसलिए लिखा है कि वो परमेश्वर से भी नहीं डरता। ठीक है, और लिखा है कि और उसी नगर में एक विधवा भी रहती थी जो उसके पास आ आकर कहा करती थी कि मेरा न्याय चुका कर मुझे मुद्दई से बचा ले। ध्यान से सुनिए क्या लिखा है कि उसके पास आ आकर, यानी कि बार बार उसके पास वो आकर कह रही है मेरा न्याय चुका, मेरा न्याय चुका, मेरा न्याय चुका। देखिए जो निरंतरता होती है ना, निरंतरता वो वो परिणाम लेकर आती है। इसको इंग्लिश में अगर हम बोले कहेंगे जो रेगुलरिटी जो है वो रिजल्ट लेकर आती है। एक संसारिक दोहा है, मैं कभी यूज नहीं करता हूं, फिर भी मैं आज बताना चाहता हूं कि करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, और रसरी आवत जाते सिल पर परत निशान। कितने जितना अभ्यास करते रहेंगे करते रहेंगे हम उसमें परिपक्व होते चले जाएंगे। एक बाल्टी रस्सी से बंधी है और जब वो कुएं में जाती है और जब वो भरकर वापस आती है, उसको खींचा जाता है, तो वहां पर जो बहुत बड़ा पत्थर होता है उस पर वो रस्सी निशान डाल देती है, जबकि रस्सी बहुत कमजोर होती है पत्थर से, पत्थर उसे काट सकता है, लेकिन वो रस्सी बार बार आ जाकर आ जाकर आ जाकर आ जाकर आ जाकर क्या करती है, उस पत्थर पर भी निशान डाल देती है। तो ये विधवा स्त्री अपने न्याय के पास जा रही है और क्या कहती है कि मेरे न्याय चुकाकर मुझे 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 मुद्दई से बचा।
उसने कितने समय तक तो ना माना, परंतु अंत में मन में विचार कर कहा, यदि मैं ना परमेश्वर, यद्यपि मैं ना परमेश्वर से डरता और ना मनुष्यों की पर, कुछ परवाह करता, तो भी ये विधवा मुझे सताती रहती है, इसलिए मैं उसका न्याय चुकाऊँगा, कहीं ऐसा ना हो कि वो घड़ी घड़ी आकर अंत में मेरे नाक में दम कर दे। बार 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 इतनी जमा कर ली उसने अपनी प्रार्थनाएँ वहाँ पर, और एक दिन क्या हो गया, वो भी मान गया। एक शैतानियत भरा व्यक्ति जिसका दिल पसीज गया, उसे एक डर उसके अंदर आ गया कि अरे इसने तो मेरे नाक में दम कर दिया। अब सुनिए यीशु मसीह क्या कहते हैं, सो क्या परमेश्वर अपने चुने हुओं का न्याय ना चुकाएगा जो रात दिन उसकी दुहाई देते रहते हैं, और क्या वह उनके विषय में देर करेगा? मैं तुमसे कहता हूँ वह तुरंत उनका न्याय चुकाएगा। तो अभी मनुष्य का पुत्र जब आएगा तो क्या पृथ्वी पर विश्वास पाएगा? हालेलुया। क्या मनुष्य का पुत्र जब प्रभु यीशु मसीह पृथ्वी पर आएँगे तो क्या विश्वास पाएँगे? ऐसे अगर आज आ जाए प्रभु यीशु मसीह तो बहुत से लोग तो कब्रिस्तान में मिलेंगे यीशु मसीह को। हालेलुया। तो एक निरंतरता हमारी प्रार्थना में हो, ताकि एक हमारे पास एक बैंक बैलेंस बन जाए प्रार्थना का, और एक यूनिटी, प्रार्थना की यूनिटी हमारे पास हो जाए। एक गुच्छा, जैसे अंगूर का गुच्छा होता है, बहुत सारी प्रार्थना हमारे पास जमा हो जाए और परमेश्वर उन प्रार्थना का जवाब दे। आपको याद होगा प्रेरितों के काम में एक व्यक्ति है जिसका नाम है कुरनेलियुस, और वो व्यक्ति जो है वो अन्य जाति का व्यक्ति है, और वो क्या करता है कि उसके अंदर चार, चार विशेषताएँ लिखी हैं बाइबल में। आइए देखते हैं उसको क्या लिखा है, निकाल लीजिए मेरे साथ प्रेरितों के काम 10 अध्याय। यहाँ पर लिखा है कि कैसरिया में कुरनेलियुस नाम एक मनुष्य था जो इतालियानी नाम पलटन का सूबेदार था। वह पहली बात क्या, वो भक्त था और अपने सारे घराने समेत परमेश्वर से डरता था, यहूदी लोगों को बहुत दान देता था और बराबर परमेश्वर से प्रार्थना करता था, बराबर परमेश्वर से प्रार्थना करता था। अब देखिए एक व्यक्ति है वो निरंतर परमेश्वर से प्रार्थना कर रहा है, भक्त है और पूरे घराने समेत परमेश्वर से डरता है, यानी कि अकेला प्रार्थना में बैठ गया, प्रभु मुझे माफ कर देना, मेरे, मैं, मुझे आशीष देना, क्योंकि सब लोग आशीष बहुत ज्यादा चाहते हैं परमेश्वर से। आप व्हाट्सएप पे आशीष का वचन भेज दीजिए, बहुत से लोग कहेंगे आमीन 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 लिखते चले जाएँगे, लेकिन आप कोई खरा वचन भेज दे तो कोई भी उसका जवाब नहीं देगा। तो यहाँ पर एक व्यक्ति है जो भक्त है और पूरे घराने समेत परमेश्वर से डरता है। और दूसरी बात, तीसरी बात क्या है कि वो यहूदी लोगों को बहुत दान देता है। चौथी बात है कि वो निरंतर प्रार्थना करता है। उसका जो प्रार्थना है वो कहाँ पर जमा हो रही है जाकर, एक बैंक है स्वर्ग में जहाँ पर उसकी प्रार्थनाएँ जमा होती चली जा रही हैं। आइए आगे देखें क्या लिखा है।
लिखा तीन आयत में, उसने दिन के तीसरे पहर के निकट दर्शन में स्पष्ट रूप से देखा कि परमेश्वर का एक स्वर्गदूत मेरे पास भीतर आकर कहता है कि हे कुरनेलियुस, उसने उसे ध्यान से देखा और डर कर कहा, हे गुरु, हे प्रभु, क्या है? उसने उससे कहा, तेरी प्रार्थनाएँ, ध्यान से सुनिए क्या कहा स्वर्गदूत ने, तेरी प्रार्थनाएँ और तेरे दान स्मरण के लिए परमेश्वर के पास पहुँच गए हैं। हालेलुया। तेरी प्रा-, यानी लिखा तेरी प्रार्थना, एक ही प्रार्थना नहीं, तेरी प्रार्थनाएँ जो रोज हम करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, विधवा की तरह बार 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 उसको हम रिपीट करते रहते हैं, प्रभु तू सुन, प्रभु तू सुन, प्रभु तू देख, प्रभु मुझे आत्मिकता में आगे बढ़ा, प्रभु तू मुझे पवित्र आत्मा का दान दे, प्रभु तू मुझे अन्य भाषा का दान दे, प्रभु तू मुझे आत्मिक वरदान दे, प्रभु तू मुझे आत्मिक फलों से भर दे। ये चीजें मांगने की है, संसारिक चीजें मांगने की नहीं है परमेश्वर से, वो तो परमेश्वर ने हमें दे ही रखी है और देगा भी। हमें वो चीजें मांगनी है। वचन में लिखा आत्मिक वरदानों की धुन में रहो, वो चीजें हम परमेश्वर से मांगते रहे और परमेश्वर हमें देगा। ये व्यक्ति जो है वो निरंतर परमेश्वर से प्रार्थना कर रहा है और उसकी प्रार्थना कहाँ पहुँच गई? वो परमेश्वर के पास पहुँच गई स्मरण के लिए, और परमेश्वर ने इसकी ओर दृष्टि की। हालेलुया। परमेश्वर ने कहा कि जाकर एक पूरा एड्रेस, पवित्र आत्मा ने पूरा एड्रेस दिया है वहाँ पर पतरस को बुलाने के लिए, याफा में जा। वो एड्रेस क्या है कि पतरस केयर ऑफ चमड़े का व्यापार करने वाला, समुन्द्र के किनारे याफा। पूरा एड्रेस जो है वो पवित्र आत्मा ने बताया और फिर उसने वहाँ पर लोगों को भेजा। पतरस आया और पतरस ने उसका बपतिस्मा किया। तो एक संसारिक बैंक में तो हम पैसे जमा कर रहे हैं, हमारी मुसीबत में काम आएगा वो पैसा, लेकिन क्या हम आत्मिक बैंक में अपना खाता खोल रखा है हमने? बहुत से लोगों का तो मुझे लग रहा है खाता भी नहीं खुला होगा। हम आत्मिक संसार में अपने खाते को खोल लें, आज ही से प्रार्थना शुरू करें और निरंतर प्रार्थना करते रहें। एक दिन प्रार्थना सुन ली जाएगी। हालेलुया। एक दिन प्रार्थना सुन ली जाएगी। हालेलुया। आइए एक छोटा सा वचन और देखेंगे, उसके बाद मैं प्रार्थना करूँगा। प्रेरितों के काम दो अध्याय और पढ़ेंगे उसकी बयालीस आयत में क्या लिखा है। मैं थोड़ा ऊपर से पढ़ूँगा, चालीस अध्याय से, चालीस आयत से। उसने बहुत और बातों से गवाही दे दे कर समझाया कि अपने आप को इस टेढ़ी जाति से बचाओ। सो जिन्होंने उसका वचन ग्रहण किया उन्होंने बपतिस्मा लिया और उसी दिन तीन हजार मनुष्य के लगभग उसके साथ मिल गए। और वे प्रेरितों से शिक्षा पाने, संगति रखने में, रोटी तोड़ने में और प्रार्थना करने में लौलीन रहे। ये नहीं कि एक दिन आ गए बपतिस्मा ले लिया, चलो आज प्रार्थना कर लें, थोड़े दिन धीरे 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 पीछे चले गए। ऐसे ही होता है जब हम नए नए आते हैं प्रभु में और हम बपतिस्मा ले लेते हैं, तब कहते हैं प्रभु तू है, प्रभु तू है और मैं हूँ। उसके लिए प्रकाशित वाक्य में लिखा है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है और चेत कर कि तू कहाँ से गिरा है, नहीं तो मैं तेरे पास आके उस दीवट को हटा दूँगा। तो वो पहला प्रेम क्या होता है? जब हम जिस दिन हम बपतिस्मा लेते हैं वो हमारा पहला प्रेम होता है, और हम उस प्रेम को धीरे धीरे दिन बीतते चले जाते हैं, हम पीछे होते चले जाते हैं। ये लोग ऐसा नहीं कर रहे, ये निरंतर प्रतिदिन क्या कर रहे हैं, लौलीन है प्रार्थना में। और लिखा है आगे, और सब लोगों पर भय छा गया, बहुत से अद्भुत काम और चिन्ह प्रेरितों के द्वारा प्रकट होते रहे। क्यों? क्योंकि उनकी प्रार्थनाएँ जो हैं, जो प्रतिदिन जो वो कर रहे थे, वो बैंक में जमा होती रही, होती रही, होती रही, और फिर बड़े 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 काम होने शुरू हो गए। हालेलुया। एक बार की प्रार्थना से कुछ नहीं होगा, क्योंकि परमेश्वर हमारे मनों का जांचने वाला है। वो जानता है आज आ गया कल फिर नहीं आएगा ये, क्योंकि आज तो इसको जरूरत है, आज मांग लिया इसने, मैंने दे दिया तो कल फिर नहीं आएगा ये। निरंतर प्रार्थना में लगे हैं और बड़े बड़े काम वहाँ पर हो रहे हैं। लिखा है, और वे सब विश्वास करने वाले इकट्ठे रहते थे और उनकी सब वस्तुएँ साझे की थी, और वे अपनी अपनी संपत्ति और सामान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवश्यकता होती थी बांट दिया करते थे। और वे प्रतिदिन, ध्यान से सुनिए क्या लिखा है, और वो प्रतिदिन एक मन होकर मंदिर में इकट्ठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे और परमेश्वर की स्तुति करते थे, और सब लोग उनसे प्रसन्न थे, और जो उद्धार पाते थे वो प्रतिदिन उनके साथ मिल जाते थे। इतना बड़ा काम। ये बारह लोग थे और इन्होंने क्या किया, निरंतर प्रार्थना में लगते रहे, लगे रहे, लगे रहे, लगे रहे, और क्या कर दिया, इन्होंने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया, सिर्फ बारह लोगों ने। आज उन्हीं की वजह से बाइबल मेरे और आपके हाथ में है। अगर ये बैठ जाते, अगर ये बैंक में अपनी प्रार्थनाओं को जमा ना करते, अपनी अपनी हड्डियाँ ना तोड़ते, अपनी मशक्कत ना करते, अपनी मेहनत ना करते, तो आज बाइबल हमारे पास नहीं होती। आज बाइबल घर घर में है, सिर्फ इन बारह लोगों की वजह से। इन्होंने अपना जीवन दे दिया, इन्होंने निरंतर लगातार प्रार्थनाओं में लगे रहे ये लोग, और इन्होंने क्या किया, परमेश्वर की निकटता में बने रहे, उसके आनंद में बने रहे। इन्होंने कोई तीज त्योहार नहीं मनाया। आप देख लीजिएगा प्रेरितों काम एक अध्याय से लेकर अट्ठाईस अध्याय तक कहीं पर भी लिखा हो कि आओ आज तो यीशु मसीह के जी उठने का दिन है, चलो हम ईस्टर मनाएँ। आज तो यीशु मसीह के मरने का दिन है, चलो आज हम क्या मनाएँ, गुड फ्राइडे मनाएँ। अरे आज तो यीशु मसीह के पैदा होने का दिन है, चलो हम क्रिसमस मनाएँ। ये इन त्योहारों में और ये आडंबरों में नहीं फंसे, ये लोग सिर्फ प्रभु का काम करते चले गए, करते चले गए। और आज उसी का फल है कि आज हमारे पास वचन है, आज हमारे पास उद्धार है, आज हमारे पास छुटकारा है, आज हमारे पास आशीषें हैं। ये उन्हीं लोगों के, उन्हीं लोगों की वजह से अगर वो बैठ जाते, एक दिन प्रार्थना करते तो हमारे पास कुछ भी नहीं होता, हमारे पास वचन आता ही नहीं। हालेलुया। तो हम आत्मिक रीति से देखें, हम संसारिक रीति से तो बहुत पैसा कमाने की कोशिश करते हैं कि हमारे बैंक में बहुत सारा पैसा हो ताकि मुसीबत में काम आए। क्या हमने आत्मिक बैंक में अपना खाता खोला है? अगर आत्मिक बैंक में अपना खाता नहीं खोला तो आज ही अपना नाम लिखवा लीजिए, क्योंकि क्या पता कौन सी प्रार्थना सुन ली जाए और हमारे और लोगों के जीवन में बड़े बड़े काम होने शुरू हो जाए। हालेलुया। तो परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीषित करे। हालेलुया। आइए प्रार्थना करेंगे। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद देता हूँ प्रभु जी आज के सुंदर वचन के लिए जो तूने दिया। वचन के द्वारा प्रभु तो हमसे बोला, हमसे बातचीत की। मैं विनती करता हूँ प्रभु जी आज अपने बच्चों के हृदय की गुड़ाई कर, ताकि जो वचन का बीज बोया गया प्रभु जी वो फलवंत हो और वो तीस साठ नहीं सौ गुना हजारों गुना फल लेकर आए। मैं विनती करता हूँ प्रभु जी आज लोग जो आडंबरों में फंसे हैं, जो परंपराओं में फंसे हैं प्रभु जी, जो मनुष्यों की रीतियों पर चलते हैं, उनके रीति रिवाजों को मानते हैं, तो आज उनसे बोल और बातचीत प्रभु उनका जीवन बदले और प्रभु जी वो अपना जीवन तेरे हाथों में देकर एक आत्मिक जीवन जिए और प्रभु जी आज ही अपना एक खाता खोलें स्वर्गीय बैंक में, ताकि उनकी प्रार्थनाएं, उनके दान, उनके वचन, उनकी और उनकी प्रीचिंग, उनकी टीचिंग सब उसमें जमा होती चली जाए और प्रभु जी वो तुझसे आशीषित हो। धन्यवाद देता हूं प्रभु, तूने मेरी इस प्रार्थना को भी सुन लिया। यीशु मसीह के नाम से मांगता हूं, आमीन, आमीन, आमीन। मैं धन्यवाद देता हूं प्रभु का कि प्रभु ने एक बार फिर से हम सबको वो सुंदर वचन दिया जिसकी आज हमें जरूरत थी। मैं आप लोगों का भी शुक्रगुजार हूं कि आपने अपना कीमती समय निकाला और मेरे द्वारा, प्रभु के द्वारा दिया गया वो वचन सुना जिसकी आज हम सबको जरूरत है। प्रभु आप सबको बहुत सारी आशीषें ऐसे ही देता रहे। आमीन।